Hypospadias मतलब कि दो छेद। तो मोस्टली मरीज इलाज के लिए आते हैं छोटे साइज की वजह से, पर एक्चुअली उनको प्रॉब्लम होती है Hypospadias की, क्योंकि जब छेद नीचे आता है तो वो साथ में लिंग को खींच लेता है और नीचे की तरफ जो लिंग है उससे मरीज इंटरकोर्स या सेक्स नहीं कर पाता। तो लिंग जो छोटा है उसको लंबा करना, अब वो लंबाई हम सर्जरी से करें, वो लंबाई हम मशीन से करें, वो लंबाई हम मसाज से करें, वो पेशाब का जो छेद है वो लिंग के मुंड पे नहीं है, लिंग की टिप पे नहीं है। ये ऐसी प्रॉब्लम है जिसका इलाज अवेलेबल है, पर क्योंकि मरीज घबराते हैं, शर्माते हैं। नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे ऐसी एक कंजेनाइटल प्रॉब्लम की जिसको बोलते हैं Hypospadias. ये प्रॉब्लम कॉमन है पर छुप जाती है क्योंकि इसके मरीज इसके मरीज जो मर्द है वो इसके बारे में बातें नहीं करते। रुकिए, जाइए मत। ये ऐसी प्रॉब्लम है जिसका इलाज अवेलेबल है, पर क्योंकि मरीज़ घबराते हैं, शर्माते हैं, ये बात नहीं करते। इसको प्लीज़ अपने ग्रुप्स में, अपने वीडियोस में, अपने व्हाट्सएप में ज़रूर शेयर करना ताकि ये वीडियो उन तक पहुंच पाए जिनको ये प्रॉब्लम है। Hypospadias मतलब कि दो छेद। आप हैरान हो जाएंगे, हाँ दो छेद। अगर किसी मरीज़ का पेशाब का छेद टिप पे नहीं है, मतलब जो लिंग है उसकी टिप पे नहीं है, पर वो छेद टिप से नीचे है, एक सेंटीमीटर नीचे है, दो सेंटीमीटर नीचे है। कई बार ये छेद इतना नीचे होता है कि गोलियों के पीछे होता है और आदमी सामने से पेशाब करने की बजाय इन दो छेद में से नीचे से पेशाब करता है। इस Condition को बोलता है Hypospadias. अब आप जा सकते हैं, पर अगर आपको ये Condition है तो ये वीडियो पूरा देखिए, क्योंकि इस वीडियो में बताऊंगा आपको कि Hypospadias होता क्या है, Hypospadias होता क्यों है, Hypospadias से आपको क्या प्रॉब्लम आ सकती है, Hypospadias का इलाज कैसे होता है, किस उम्र में कराना चाहिए और Hypospadias के इलाज में खर्चा कितना आता है। ये वीडियो Hypospadias का एक कंप्लीट रिव्यू है और मैं हूँ Dr Vijayant Govinda Gupta, नई दिल्ली इंडिया में मर्दों का सर्जन या एंड्रोलॉजिस्ट, और हमारा काम है लिंग की सब समस्या को ठीक करना। कई बार मरीज़ कहते हैं कि डॉक्टर साहब सिर्फ खड़ा करते हैं, हम खड़ा नहीं करते हैं, हम उस लिंग में हर प्रॉब्लम को ठीक करते हैं, चाहे वो दो छेद की प्रॉब्लम हो, चाहे लिंग बनाना हो, चाहे लिंग कटा हो, चाहे लिंग टेढ़ा हो, चाहे लिंग में कैंसर हो, चाहे लिंग के अंदर पेशाब की प्रॉब्लम हो, चाहे लिंग में सीमन की प्रॉब्लम हो, स्पर्म की प्रॉब्लम हो। लिंग ऑर्गन ज़रा सा है, पर भगवान ने लिंग को दो काम के लिए बनाया है, पहला सेक्स के लिए, दूसरा पेशाब के लिए। दोनों प्रॉब्लम्स को एंड्रोलॉजिस्ट ठीक करता है। हो सकता है कि आपके लिंग से सेक्स ठीक हो रहा हो, पेशाब ख़राब हो, या पेशाब ठीक हो रहा हो, सेक्स ख़राब हो, तो हर प्रॉब्लम का इलाज एक अच्छे एंड्रोलॉजिस्ट के पास होगा। अगर आप ये चैनल देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको एंड्रोलॉजी स्पेसिफिकली आदमियों के लिंग और टेस्टिकल मतलब जो अंडकोश है उनमें किसी भी प्रॉब्लम का, चाहे वो सूजन हो, चाहे वो श्रिंकेज हो, उसका सही इलाज के बारे में जानकारी मिलती रहेगी। तो आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज हम बात कर रहे हैं Hypospadias की। ये वीडियो एनिमेशन रिच है। इस वीडियो में आप देखेंगे एनिमेशन के पॉइंट पे हम जो जो बोल रहे हैं वो आपको साथ में दिखता रहेगा, ताकि आप अपनी प्रॉब्लम का सही इलाज ढूंढ पाओ।
तो what is hypospadias? Hypospadias तो स्पेडियास मतलब होता है छेद, हाइपो मतलब नीचे। अगर पेशाब का जो छेद है वो लिंग के मुंड पे नहीं है, लिंग की टिप पे नहीं है, और ये छेद अपनी जगह से हट के कहीं भी नीचे है, चाहे वो बिल्कुल नीचे हो, चाहे वो गोलियों के नीचे हो, कई बार तो इवन संडास के रास्ते, पॉटी के रास्ते के पास हो, तो इसको Hypospadias बोलते हैं। डिपेंडिंग अपॉन कि छेद कहाँ पर है, इसको हम डिवाइड करते हैं कोरोनल, कोरोनल मतलब टिप पर, सब कोरोनल मतलब जस्ट टिप के नीचे, मिड पेनाइल मतलब कि पेनिस में या शाफ्ट पे, और स्क्रोटल, स्क्रोटल मतलब कि गोलियों के बीच में या गोलियों के पीछे। जितना नीचे छेद होगा उसके साथ में दो प्रॉब्लम और होती है। पहली प्रॉब्लम होती है शॉर्टनिंग। नॉर्मली क्या है, जब लिंग बच्चे का बढ़ता है तो लिंग का साइज़ पूरा बढ़ता है, पर अगर Hypospadias है तो लिंग का साइज़ छोटा रह जाता है। तो ज़्यादातर लोगों में अगर Hypospadias है तो लिंग नॉर्मल से छोटा होता है। तो मोस्टली मरीज़ इलाज के लिए आते हैं छोटे साइज़ की वजह से, पर एक्चुअली उनको प्रॉब्लम होती है Hypospadias की। दूसरी प्रॉब्लम होती है Hypospadias में कॉडी। कॉडी मतलब लिंग सीधा ना होके टेढ़ा हो जाता है। क्यों? क्योंकि जब छेद नीचे आता है तो वो साथ में लिंग को खींच लेता है। खींच लेता है मतलब उसको नीचे की तरफ खींच लेता है, इस कारण से लिंग का जो छेद है, जो लिंग है, वो नीचे की तरफ बेंड कर जाता है। तो कई बार ये मरीज़ को प्रॉब्लम क्या होती है कि पेशाब में दिक्कत नहीं हो रही होती, पर सेक्स करने के लिए या खड़े होने पे लिंग एकदम टेढ़ा होता है। टेढ़ा मतलब नीचे की तरफ होता है, और नीचे की तरफ जो लिंग है उससे मरीज़ इंटरकोर्स या सेक्स नहीं कर पाता। तो Hypospadias में तीन प्रॉब्लम एक साथ होती है। पहला, लिंग की ग्रोथ खराब हो गई, पेशाब का रास्ता जगह पे नहीं है, और टेढ़ापन। तो जब हम Hypospadias को ठीक करते हैं तो हमें तीनों प्रॉब्लम ठीक करनी पड़ती है। पहला, टेढ़ापन ठीक करना है, दूसरा, पेशेंट का साइज़ निकाल के लेके आना है, और तीसरा, इस पेशाब के छेद को नॉर्मल जगह पे लेके आना है। तो ये सर्जरी नॉर्मली दो स्टेज में होती है। हाँ, इसका इलाज सर्जरी से है, इसका इलाज दवाइयों से नहीं है। अगर ये प्रॉब्लम है कंजेनाइटल, इसका इलाज दवाइयों से नहीं हो सकता, इसका इलाज ऑपरेशन से ही होता है। अगर किसी की नाक नहीं है तो बनानी पड़ेगी, कान नहीं है तो बनाना पड़ेगा। इसी तरह अगर लिंग का छेद खराब है, लिंग में टेढ़ापन है, तो इसको सर्जिकली ठीक करना पड़ेगा, और इस सर्जरी को बोलते हैं Hypospadias Repair. इस सर्जरी में तीन पार्ट्स होते हैं। पहला होता है यूरेथ्रोप्लास्टी। यूरेथ्रोप्लास्टी मतलब कि हमें छेद को ठीक करना है, छेद को नीचे से उसकी जगह पे लेके आना है। यूरेथ्रोप्लास्टी कई तरीके से होती है। इसमें हम स्किन को यूज़ करते हैं। ये स्किन जो लिंग की है वहाँ से हो सकती है, हो सकता है किसी पेट से लेनी पड़े, मुंह से लेनी पड़े, ग्राफ्ट लेना पड़े। तो वो डिफरेंट डिफरेंट Hypospadias के हिसाब से डिफरेंट डिफरेंट स्किन ले, मुंह से ले, खाल से ले, पोटी के रास्ते से ले, उससे हम स्किन लेके पेशाब के रास्ते को ठीक करते हैं। इसको बोलते हैं यूरेथ्रोप्लास्टी। ये एक स्टेज में मतलब एक ही बार में हो सकती है या कई बार दो बार में, तीन बार में करनी पड़ सकती है, डिपेंडिंग अपॉन मरीज़ की उम्र, कितना Hypospadias है, पहले कितनी सर्जरी हुई है, लिंग का साइज़ कितना है और कितना बड़ा गैप कवर करना है।
सेकंड स्टेप होता है कॉर्डी करेक्शन। कॉर्डी करेक्शन मतलब कि जो टेढ़ापन है उसको सीधा करना। अब अगेन ये सीधा करने के लिए कई तरीके डिस्क्राइब्ड है। एक ऑप्शन है कि हम पीछे टाके लगा दे सीधा हो जाएगा। एक ऑप्शन है कि हम नीचे से काट के इस पर ग्राफ्ट लगाए सीधा करने के लिए, तो वो भी अगेन दो स्टेज में, तीन स्टेज में या एक स्टेज में हो सकती है। कॉर्डी करेक्शन में प्लाइकेशन और ग्राफ्टिंग दोनों चीज़ें काम करती है, डिपेंडिंग अपॉन अगेन मरीज़ का एज कितना है, कितना ख़राब Hypospadias है। और तीसरा इसमें कंपोनेंट होता है पेनाइल लेंथनिंग। पेनाइल लेंथनिंग मतलब कि लिंग जो छोटा है उसको लंबा करना। अब वो लंबाई हम सर्जरी से करें, वो लंबाई हम मशीन से करें, वो लंबाई हम मसाज से करें, वो लंबाई हम प्लास्टिक से करें, अगेन इसके भी कई डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक डिस्क्राइब्ड है। तो Hypospadias एक कॉम्प्लेक्स सर्जरी है। Hypospadias एक कॉम्प्लेक्स सर्जरी है। रिजल्ट्स इसके वेरिएबल होते हैं, हर मरीज़ में अच्छा रिजल्ट मिलता नहीं है। डॉक्टर कितना एक्सपीरियंस्ड है, सर्जरी किस उम्र में हुई है, क्या टिश्यूज़ यूज़ किए गए हैं, क्या सामान लगाया गया है, उस पर डिपेंड करता है रिजल्ट। तो hypospadias is not like penile implant कि कोई भी डॉक्टर कर लेगा। Hypospadias के लिए बहुत स्पेसिफिक इंस्टीट्यूशंस हैं जहाँ पर लार्ज नंबर्स में केसेस होने चाहिए, जैसे हमारे यहाँ होते हैं, ताकि मरीज़ को रिजल्ट आए। सेकंड है, Hypospadias में टाइम लगता है, खर्चा होता है, मरीज़ कई बार इलाज कराते कराते बड़े हो जाते हैं, सेक्स करना शुरू कर देते हैं, तो हर चीज़ का इसमें ध्यान रखना पड़ता है। तो Hypospadias की Treatment के लिए नॉर्मली तीन एज गैप्स या तीन उम्रें दी गई है। तो पहली उम्र है एक साल से चार साल के बीच में छोटे बच्चों में, जब छोटे बच्चों में पीडियाट्रिक सर्जन या बच्चों के सर्जन इसको ऑपरेट करते हैं। दूसरा एज ग्रुप है बारह से सोलह साल, जब बच्चे बड़े हो जाते हैं, लिंग का साइज बड़ा हो जाता है, उस समय भी इसको रिपेयर कर सकते हैं। और एक एज है चौबीस साल के बाद, जब शादी हो गई है या शादी होने वाली है और Hypospadias अभी तक ठीक नहीं हो पाया है, तो उस एज में भी मरीज आते हैं इलाज कराने के लिए। तो हर एज के अंदर different technique, different surgeon use होते हैं, पर इन किसी भी तीन एज या तीन उम्र के अंदर इस सर्जरी को करा जा सकता है। अभी भी बहुत सारे सेंटर्स हैं वर्ल्ड में जो अडल्ट होने के बाद सर्जरी करते हैं, बहुत सेंटर्स हैं जो बच्चे को स्कूल जाने से पहले सर्जरी करते हैं। पर अगर आपका छेद बहुत पीछे है तो इसको टाइम पे ठीक करना ज़रूरी है ताकि बच्चे को खड़े होकर पेशाब करने की हैबिट लग जाए। कई बार अगर छेद नीचे है तो बच्चे को बैठ के पेशाब करने की हैबिट लग जाती है, इस कारण से कई बार स्कूल जाने से पहले इसको रिपेयर करना ज़रूरी है। अगर आप Hypospadias के बारे में और इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट पे है। अगर आप Hypospadias के बारे में डिटेल चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट पे है। सर्जरी के वीडियोस में दूसरे चैनल पे है। और अगर आपके बच्चे को या आपके किसी नोन टू में ये सर्ज ये प्रॉब्लम है तो इसका अच्छा इलाज पॉसिबल है। इसको अच्छे डॉक्टर को, अच्छे सेंटर में, अच्छे Urologist को दिखाइए, वो इसको ठीक ज़रूर करेगा। Thank you for watching, take care.